हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे edius के अंतर्गत इग्नोर पिक्सल एस्पेक्ट ऑप्शन का उपयोग करना, जिसकी सहायता से किसी भी इमेज या वीडियो को फुल स्क्रीन पर कैसे सेट करते हैं, चाहे वह वीडियो या पिक्चर किसी भी साइज में हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने अपने edius सॉफ्टवेयर को ओपन कर लिया है। अब edius के अंतर्गत सबसे पहले उस वीडियो या इमेज को बीन के अंतर्गत इंपोर्ट करा लें। तभी देखें बीन के अंतर्गत हम मौजूद हैं। दूसरी तरफ इसका एक्सप्लोर दिख रहा है, इसमें राइट क्लिक करेंगे, ऐड फाइल को क्लिक करेंगे और जो भी आपकी इमेज फाइल है या वीडियो फाइल है या जो भी क्लिप्स हैं उन सबको आपको यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। बाय the way दोस्तों, अभी हमारे पास सिर्फ फोटोज ही हैं, मतलब इमेज फाइल ही है। इन सब का ही उपयोग करके हम वीडियो बनाने वाले हैं। तो हमने यहाँ पर सबको सेलेक्ट कर लिया और ओपन को क्लिक करा। जैसे ऐसा करेंगे तो सारी फाइल्स इसके अंतर्गत इंपोर्ट होकर आ जाएंगी या वे सारी फाइलें यहाँ पर लोड हो जाएंगी। इन सारी फाइलों को सबसे पहले मास्टर V A one V A पर ला कर रख देते हैं। इससे पहले किसी भी क्लिप को मास्टर ट्रैक पर कैसे लाते हैं उसकी वीडियो हमने अपने प्ले लिस्ट में बना कर रखी है, आप एक बार अवश्य देख लीजिएगा। फिलहाल इसे लाने के लिए मैं शिफ्ट प्लस एंटर की का उपयोग कर रहा हूँ। जैसे ही सेलेक्ट करके shift plus enter key press करेंगे तो ऑटोमेटिक सारी फाइलें आपकी जो भी सेलेक्ट होंगी वन वी ए यानी कि मास्टर ट्रैक पर ऑटोमेटिक ही एडजस्ट हो जाएंगी, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। अब हम कर्सर को या प्ले लाइन को बिल्कुल शुरू में ला कर रख दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे बहुत से आपको इमेजेस नजर आ रही होंगी। अब दोस्तों यहाँ पर हमें ध्यान से यह समझना है कि देखें ये जो नीले कलर में आपको बॉक्स दिख रहा है, इस फ्रेम के अंदर देखें तो फोटो दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा कटा हुआ नजर आ रहा है। मैं इस इमेज को पूरे कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ, उसके लिए इस पर आपको राइट क्लिक करना है और ओपन को क्लिक करना है। जब ही ओपन को क्लिक करेंगे तो यह अपने संबंधित सॉफ्टवेयर या संबंधित प्रोग्राम में ओपन हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों यह एम एस पेंट में ओपन हो रहा है तो मैं इसे क्लोज कर दे रहा हूँ। मैं आपको एक्सप्लोर करके और इसे ओपन करके दिखाता हूँ। ये वाली फाइल है, हमने इसे डबल क्लिक करा तो देखिए कुछ इस तरह का यह दिख रहा है पूरे स्क्रीन पर। लेकिन यही जब हम अपने सॉफ्टवेयर के अंदर इंपोर्ट कराए हुए हैं तो देखें दोनों तरफ से यह कटा हुआ नजर आ रहा है। तो इसको कैसे हमें मेंटेन करना है ताकि यह पूरे स्क्रीन पर दिखाई दे। तो सबसे पहले दोस्तों वन वी ए के अंतर्गत सबसे पहला वाला जो इमेज है इसे आपको क्लिक करना है, मीन्स सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद से आपको इंफॉर्मेशन टैब में जाना है और यहाँ जाने के बाद लेआउटर पर डबल क्लिक करना है। जब ही डबल क्लिक करेंगे तो लेआउटर का नया विंडो खुलकर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर ऑटोमेटिक ही राइट हैंड साइड देखेंगे तो पैरामीटर सेलेक्टेड होगा और उसके दूसरी तरफ देखेंगे तो स्क्रॉल बार डिस्प्ले हो रहा होगा। तो इसे क्लिक करके आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके जाना है और आपको फाइंड आउट करना है इग्नोर पिक्सल एस्पेक्ट। अभी मैं इस पर कुछ नहीं कर रहा हूँ, सबसे पहले इस फ्रेम को आप देख लीजिए।
आप यहाँ से फ्रेम को एडजस्ट कर सकते हैं अप डाउन लेफ़्ट राइट। अगर जो अप डाउन सही है, लेफ़्ट राइट आप सेट करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे दो बटन बने हुए हैं। तो फ़िलहाल मैं लेफ़्ट राइट रखना चाहता हूँ तो इस बटन को क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैंने इसे क्लिक करा, देखिए पूरे फ्रेम में आ गया है। लेकिन दोस्तों अगर जो मैं इसे थोड़ा सा छोटा करके आपको दिखाऊं तो देखेंगे तो इस इमेज का कुछ हिस्सा ऊपर नीचे फिर से कटा नजर आ रहा है। थोड़ा सा मैं नीचे करके दिखाता हूँ, देखिए ऊपर से नीचे भी देखते हैं, थोड़ा सा इसे ऊपर करते हैं तो नीचे भी, यानी कि एडजस्ट नहीं हो पा रहा है। और यहीं अप डाउन हम सेट करते हैं तो दूसरी तरफ से कट जाता है। देखिए अप डाउन हमने सेट करा तो इमेज तो इस फ्रेम में आ रहा है, लेकिन दोनों तरफ से कटा हुआ नजर आ रहा है। और आप चाहते हैं पूरे फ्रेम पर एडजस्ट हो तो यहाँ पर आपको बटन मिलता है इग्नोर पिक्सल एस्पेक्ट, इसे क्लिक करना है। जब ही इसे क्लिक करेंगे तो यह इमेज पूरे फ्रेम में ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा। इसे चेक मार्क करने के बाद से दोस्तों यहाँ पर लेआउटर का एक बटन मिलेगा, यहाँ पर आपको चेक मार्क ऑन करना है और यहाँ पर मिलेगा प्ले लाइन। इस प्ले लाइन को आपको ड्रैग करते हुए अंत तक ले जाना है और ओके को क्लिक कर देना है। जब ही ओके को क्लिक करेंगे तो अब देखेंगे तो यह इमेज फुल स्क्रीन आ चुका है। यदि यह अभी आपको नहीं डिस्प्ले हो रहा है तो थोड़ा शुरू में आकर देखते हैं। तो देखिए ये पहला इमेज था और जस्ट दूसरे इमेज पर जाते हैं तो देखिए फिर से ये पुरानी अवस्था में है, जैसा कि हमने पहले इमेज को आपको दिखाया था। अब दोस्तों सेम ऐसे ही आपको सभी इमेजेस पे करने होंगे, तो अभी बहुत टाइम लगेंगे। आप चाहते हैं सब पर एक ही साथ हम सेट कर दें तो उसके लिए दोस्तों इस लेआउटर को आपको एक इफेक्ट के रूप में सेव करना पड़ेगा। सेव करने के लिए जिस पर भी आपने पहले इमेज पर अप्लाई किया था, जिस भी इमेज पर, उसे सेलेक्ट रखिए और जो लेआउटर डिस्प्ले हो रहा है उस पर राइट क्लिक करिए और राइट क्लिक करने के बाद save as current user preset को क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो यह सेव हो जाएगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि यह सेटिंग सेव कहाँ हुआ है, तो दोस्तों आपको इफेक्ट को क्लिक करना है। जिस भी फोल्डर को आपने क्लिक करा होगा ना, उसके अंतर्गत यह ऑटोमेटिक वहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पर लेआउटर डिस्प्ले हो रहा है, तो अब इस लेआउटर को उठाकर अब आपको दूसरे वाले इमेज पर लाकर रख देना है। अब दूसरे पर जैसे ही आप रखेंगे तो आप देखेंगे दूसरे का भी पिक्सल जो है एस्पेक्ट रेशियो में यहाँ पर कंप्लीट रूप से पूरे फ्रेम में आ चुका है। तो तीसरे पर भी रखने के लिए आपको सेम वही प्रोसीजर अपनाना, इफेक्ट को क्लिक करिए, लेआउटर को लाइए, इस पर रख दीजिए। इस तरह तो इमेज की संख्या ज़्यादा होगी तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। आप चाहते हैं सब पर एक ही बार में लगा दें तो यहाँ पर किसी भी एक इमेज को सिलेक्ट रखें, कंट्रोल ए की प्रेस करें। जैसा ऐसा करेंगे तो करंट ट्रैक पर मौजूद सभी के सभी आइटम सेलेक्ट हो जाएंगे। और सेलेक्ट होने के बाद से अब आपको इफेक्ट में जाना है, जो लेआउटर अभी आपने सेव करा है इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है किसी भी एक इमेज के ऊपर। जैसे ही किसी भी एक इमेज पर आप अप्लाई करेंगे या ड्रैग एंड ड्रॉप करके छोड़ेंगे, सारे इमेज पर अप्लाई हो जाएगा। दोस्तों इसमें थोड़ा सा वक्त भी लग सकता है, डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर की स्पीड पर और साथ ही साथ कि इमेजेस कितने हैं, तो इमेजेस के अनुसार ही यह समय लेता है। अब दोस्तों मैं आपको प्ले लाइन को आगे पीछे करके दिखाता हूँ। आप देखेंगे तो सारे इमेजेस पर एक ही वाला इफेक्ट ये अप्लाई हो गया और सभी के सभी ये एस्पेक्ट रेशियो में यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। ठीक यही प्रक्रिया दोस्तों वीडियो के साथ भी आप कर सकते हैं। वीडियो का फ्रेम भी अगर जो छोटा नजर आ रहा हो और आप फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा edius के अंतर्गत इमेज को एस्पेक्ट रेशियो के हिसाब से कैसे मेंटेन करते हैं फुल स्क्रीन पर। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों आपको new video new tips and trick के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।